शूप शंदिया इसमें दो ड्रैवर बिजय बादूर सिंग उतर परदेश अमेठी एमम धर्वेंद्र मिस्र मत्य परदेश के रहने वाला है यह सराब भागलपूर के रास्ते बिहार के कई जिलों में डिलेवरी होने जा रहा था जगदेशपूर से राकेश कुमार की रिपोर्ट पूली परव को सांती पुर्वक मनाये जाने के लिए पूरे राज भर में पिछले करिवेक सफता से जो की एक विशेश वियान चलाये जा रहा है जो की अगले पूरे एक महने तक चलाये जाएगा और इसी क्रम में विभिन छेत्र में छापे मारी की जा रही है उन शराब बंदी की जो निती है उसको लागू कराने है तो और इसी में कई सारे ठाने छेत्रों में शराब की ब्राम्दगी हुई है इसी क्रम में मदिनिशेद कुशांग जो की पटना में है वहां से यह सुचना मिली कि भारी मात्रा में शुराब भागलपूर के रास्ते ले जाये जा रहा है और इस सुचना के सत्यापन तथावर्षय कारवाई के लिए लोधीपूर, जगदीशपूर, बाइपास और जगदीशपूर ठाना के अनिसादस्रियन और साथमें मदनिशेत को सांग के सहीओग से उनकी टीम के सहीओग से हम लोगों ने दो ट्रक को पकड़ा जिसके पास जिसमें भारी मात्रा में शुराब रखा हुआ था जो दोनो ट्रक है, उस दोनो ट्रक के बारे में जानकारी मिली है कि ये कहीं इस राजर के बाहर से आ रहा था और बिहार के जो कई दूसरे जिले हैं वहाँ पर ये शराब पहुंचाने के लिए जाये जा रहा था इसमें जो विदेशी शराब है वो कुल मिला करके 1785 लीटर बरामद हुआ है जो की 196 कार्टून में है ये विदेशी शराब और साथी साथ दोनों ट्रक्ट में मिला करके कुल 62 लीटर बारसाथ ड्रम बारसाथ ड्रम स्पिरिट का है उसको बरामद किया गया है और उस बारसाथ ड्रम में प्रती ड्रम लगभग 300 केजी एक ड्रम का उसकी केपैस्टी है तो लगभग हम लोग अनुमान कर रहे हैं कि कुल मिला करके 1860 केजी जो 18600 केजी जो ये स्पिरिट है उसको बरामद किया गया है इसमें दो ट्रक्ट सीज किया गया है तीन मोबाइल फोन सीज किया गया है छे बिविन नंबर प्लेट अलग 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 नंबर के जो करने वाला है इस मामले में अगरतर कारवाही करते हुए हम लोग जो बैकवर्ड और फावर्ड लिंकेड़ है उसको इस्टाब्लिश करने का प्रयास कर रहे हैं और इसमें जो क्या करते हैं जिनके द्वारा इस पूरे सराप को यहां पर पहुंचाने के कारी किया जा रहा ह है उनकी गिरफ्तारी के लिए हम लोग टीम बनाये हैं और जल्द ही यह टीम बाहर भेया जाएगा और उनकी गिरफ्तारी की जाएगा यह तक जो अनुसंधान में तत्र आये हैं कि यह बंगाल से सराव चला था और यहां पर कई जिलों में ले जाया जाना था अभी हम जो है अस्थानिया ने बाहर कि ए मिल्कुल इसमें जो सामिल जो लोग है किसी अने जिले में यहां से ले जा रहे थे परन्तु इसकी सुचना हमें मिली और इसको हम भ़ेगे तर इसकी आन वानित कीमत किता सफ़र इसकी मुझे चानकारी नहीं है आप लोग इसको यह कर ले और इसी में कल एक और पक्रायफ है करी बंकुलों कि पचास बोतल वाला जो यहां का जो लोक स्थानिय है तो इसलिए तीन लोग आपको आपर दिख रहे होंगा कि कुछो याता है कहां से हैं शाइनों साइनों कि मारा प्रलगातार सरक दुर घटना को लेकर के हम लोग कापी इसमें समेलन सील है और इसको लेकर के मुझता यहां पर देखा जा रहा है जगदिसपूर परकिन के भवाणीपूर देसरी गाउं में सिरिश्टी 108 सी भक्ती महारूद रभागवत कता का उदगातण किया जगदिसपूर परकिन विकासपतादिकारी चंदर बूशन गुपता भवाणीपूर देसरी के मुख्या असोक साब पैक्स अद्यक साकी प्रवचन वाची का पुजी देवी पुश्पकी सोरी जी है भागवत कता का उजिन साथ दिनों का होगा जग्दिशपूर से राकेश कुमार की रिपोर्ट है आप सब्सक्राइब भागवत कता पंडाल के दिने दो जग्दी माता जाहिए ठरे का हुआ सब्सक्राइब का पुश्क माला लेकर अभी प्रतुज्य चुपश्कूर किशोरी की के जग्दिशपूर थाना छेत्र के सरोजनी पैट्रल पंड के आगे भागलपूर की और से आ रही टेंपू एबं भागलपूर की और जा रही ट्रेक में आमले सामने का टककर हो गई जिसमें टेंपो ड्रैबर मुहंबत चांद का माउस हो गई वह साजंगी का रहने वाला था इनका दो पूत्र एबं दो पूत्री है एबं एक ही परिवार का पती पवन कुमार पत्नी शुप्रिया रानी एबं पूत्र तुशांत सागर नवादा बजार के गौरणी गाउं जगदेशपूर हरस्पिटल लाया गया जहांसे बहतर इलाज के लिए माया गज हर्सपिटल भेज दिया गया जगदेशपूर से राकेस कुमार की रिपोर्ट झाल